प्यारे बच्चों, मैं Pawan Saini। आज हम सीखेंगे कक्षा बारह प्रिज्म के अपवर्तनांक के लिए व्यंजक। बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और इसके लिए व्यंजक देखेंगे। बहुत ही सिंपल वे में मैं आपको बताऊंगा किस प्रकार से व्यंजक करेंगे। देखते हैं अपवर्तनांक व्यंजक। देखिए यहाँ पर एक ये ए और बी, उसके बाद में ए सी आपके अपवर्तक पृष्ठ हैं और यहाँ इस ए का जो शीर्ष बिंदु है ये इसका प्रिज्म कोण है। अब प्रिज्म कोण के अपवर्तनांक के लिए यानी एन के लिए व्यंजक ज्ञात करना है हमें। तो सबसे पहले क्या करा हमने, जो आप एक त्रिभुज देख रहे हैं ए बी सी, इसमें ए बी और ए सी अपवर्तक पृष्ठ हैं और मैंने एक दो अभिलंब खींचे हैं। तो ये वाला जो पार्ट है ये आपका एन वन पहला अभिलंब है और ये जो जब पृष्ठ से टकराता है तो ये आपका दूसरा अभिलंब है। जैसा आप जानते हैं कि अभिलंब जो होता है वो नब्बे अंश के कोण पर लंबवत होता है। अब देखिए हमने एक ये वाली जो किरण है आपतित किरण बोलते हैं, आपतित किरण, ये अभिलंब से होकर गुजारी है। तो देखिए हम जानते हैं ये हमारा विरल माध्यम है और ये अंदर वाला सघन माध्यम है। जब ये आपतित किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती है तो अभिलंब की ओर झुक जाती है। तो ये हमारा अभिलंब है और ये मान लीजिए ये झुकने के बाद यहाँ बिंदु, चलिए इसका नाम दे देते हैं हम, एस पर मिल जाती है। अब आप देखते हैं कि आपतित किरण ये जो चल रही थी इसके जाने का जो तरीका था आगे की तरफ था और ये इधर की ओर झुक गई है। तो यहाँ ये वाला पार्ट जो होगा ये आपतित किरण का विचलन हो गया, यानी ये जा रही थी ऐसे सीधी जा रही थी और इधर मुड़ गई। तो यहाँ हम इसे नाम देंगे विचलन पहला। दूसरा हम देखते हैं, जब आप जानते हैं कि अभिलंब और आपतित किरण यानी ये वाला जो हिस्सा है ये हमारा आपतन कोण आई होता है। तो पहला है तो इसलिए हम इसे I one नाम देंगे। ठीक उसी प्रकार यहाँ देखते हैं ये अभिलंब और ये आपकी जो नाम है इसका निर्गत किरण, निर्गत किरण।
तो अभिलंब और निर्गत किरण दोनों का जो ये एंगल है ये हमारा आई टू होगा। चलिए देखिए यहाँ से अभिलंब से ये जो आपतित किरण ऊपर की ओर जाना था लेकिन चली गई नीचे की ओर, अभिलंब की ओर। तो अभिलंब और जो हमारा अपवर्तन हो रहा है, अभिलंब और जो अपवर्तित किरण है उसके बीच का जो एंगल होगा वो अपवर्तन कोण यानी आर वन होगा। ठीक उसी प्रकार चलते हैं दूसरी तरफ। तो देखिए यहाँ ये आपतित किरण थी और इसके यहाँ ये इधर को मुड़ गई थी, तो यहाँ पर जो हमारा विचलन था दूसरे के हिसाब से ये डेल टू होगा। अब ये देखते हैं कि इसका शीर्षाभिमुख कोण जो है अंदर की तरफ ये आपका सेम डेल टू होगा, क्योंकि हम जानते हैं कि शीर्षाभिमुख कोण बराबर होते हैं। जब बराबर होते हैं तो ये अभिलंब और ये जो किरण है तो यहाँ पर ये आपका जो कोण दूसरा होगा ये are to होगा। इतनी बात आप समझ गए होंगे। अब देखिए हम इनके नाम दे देते हैं। मान लीजिए ये वाला पॉइंट आपका Q है, इसका नाम हमने P दे दिया। उसके बाद में ये वाला पॉइंट देखिए, ये जो आपतित किरण गई थी, निर्गत किरण, ये अभिलंब से दूर हट गई थी। जब इसे पीछे की ओर बढ़ाते हैं तो ये पहली वाली आपतित किरण को आर बिंदु पर काट देती है। और ये जो दोनों अभिलंब जहाँ मिल रहे हैं, मान लीजिए हम इसे नाम कैपिटल ई का दे देते हैं। अब हमें अपवर्तनांक के लिए व्यंजक ज्ञात करना है। तो देख लीजिए इसके लिए कुछ थ्योरी पार्ट आप लिख लेते हैं। तो आप लिखेंगे चित्र में क्या है, ए बी एवं ए सी, यानी दो नाम है, एक ये ए बी है और ये ए सी है। अपवर्तक पृष्ठ हैं, अपवर्तक पृष्ठ हैं। अब देखते हैं अपवर्तक पृष्ठ हैं तो पहले अपवर्तक पृष्ठ के लिए विचलन जो है हमारा डेल वन एवं अपवर्तन कोण, आर वन है। इसी प्रकार दूसरे माध्यम के लिए के विचलन डेल टू एवं जो हमारा कोण है वो are to है। ये आप समझ गए होंगे। अब देखिए यहाँ पर हम अगर कोण देखते हैं तो देखिए यहाँ कोण पहला नाम लेंगे हम एन वन क्यू पी, कोण एन वन क्यू पी बर, ये हमारा क्या है, I one है, यानी आपतन कोण है। इसी प्रकार अगर हम इसके समान देखते हैं तो ये नाम बनेगा आपका कोण N two S, N two S और इसे टी नाम देते हैं। तो ये एन टू, ये यहाँ पे गलत लिख दिया है, एन टू एस टी, ये हमारा कितना है, आई टू है, यानी ये वाला पोर्शन आई टू है। अब ये I one जो है एवं आई टू ये शीर्षाभिमुख कोण है, शीर्षाभिमुख कोण है। चलिए शीर्षाभिमुख कोण है। अब आप देखते हैं चित्र से कि पहला जो हमारा आपतन कोण है यानी कोण एन वन क्यू पी, यानी इसका नाम हमारा क्या बनता है, I one, तो बराबर होता है शीर्षाभिमुख कोण और इसका नाम बनता है कोण, देखिए ये वाला आर क्यू ई। और देखिए यहाँ अगर आप देखते हैं तो इसके अंदर दो कोण आ रहे हैं, एक डेल वन है और दूसरा आर वन है, तो इसका मतलब दोनों का sum del one plus R one, यानी I one की जो वैल्यू होती है वो del one plus R one. अब यहाँ से हम डेल वन का मान निकाल लेंगे, तो डेल वन बराबर जब निकालेंगे तो आर वन का पक्षांतर कर देंगे I one minus R one, ये आप समीकरण फर्स्ट नाम दे देंगे। इसी प्रकार अगर हम कहें कि जो हमारा आई टू होगा तो उसके अंदर दो कोण आएंगे, यानी जो del two plus I two. तो यहाँ से भी हम क्या करेंगे, डेल टू का मान निकाल देंगे। तो del two is equal to क्या हो जाएगा, आई टू माइनस, ठीक है, ये हमारा गलती से are to है, तो ये I two minus R two, ये हो गया हमारा सेकंड समीकरण। अब आप देखिए कुल विचलन निकालेंगे हम, कुल विचलन, तो कुल विचलन में क्या करेंगे, यानी जो डेल होगा इसमें हमारे डेल वन और डेल टू दोनों जुड़ जाएंगे, तो del one plus del two, ये हमने दोनों रख दिए। अब देखिए हम क्या करेंगे, डेल वन और डेल टू के मान पुटअप कर देंगे, तो रख दीजिए, तो ये I one minus R one del one का मान है, प्लस डेल टू का मान रखते हैं तो I two minus R, R two. अब आप क्या करेंगे कि I one और आई टू एक साथ रखेंगे और आर वन और are to एक साथ रखेंगे। चलिए, तो डेल बराबर आपका I one plus I two, देखिए यहाँ माइनस दोनों में है तो माइनस कॉमन ले लेते हैं, R one plus R two. ठीक है, समझ में आ रहा होगा आपको। ठीक है, अब ये चीज़ हो गई। अब आप देखेंगे यहाँ चित्र से आपको एक चतुर्भुज नज़र आता है। देखिए लिखेंगे चित्र में चतुर्भुज, चतुर्भुज का नाम है ए क्यू, ए क्यू ई और ये जो आप नाम देंगे ये वाला एस, यानी इसका नाम है ए क्यू ई और यानी A Q E S, S चतुर्भुज में लेंगे। तो चतुर्भुज में आप जानते हैं कि चारों कोण जो हैं 360 पर होते हैं, तो ले लेंगे। तो पहला अगर देखते हैं ए प्लस, दूसरा नाम है ए क्यू, तो यहाँ क्यू कोण क्यू और प्लस कोण ई और प्लस कोण एस बराबर 360। अब यहाँ से देखेंगे ए प्लस कोण क्यू, तो देखिए कोण क्यू जो है ये जो हमारा यहाँ तक जाएगा आपतित किरण का, तो ये हमारा 90 हो जाएगा, प्लस कोण ई प्लस कोण एस, ये भी हमारा कोण, देखिए एस वाला पार्ट अगर देखते हैं तो ये वाला हिस्सा, तो ये भी हमारा कितना हो जाएगा 90 का हो जाएगा, बराबर थ्री सिक्सटी। तो ये A plus one eighty plus, अब देखिए कोण ई, अगर कोण ई के लिए जाते हैं तो हमारे ट्रायंगल का नाम बनता है क्यू ई एस, और आप जानते हैं कि किसी त्रिभुज में तीनों कोणों का योग 180 होता है। तो हमें अगर कोण ई निकालना है तो 180 में से इन दोनों को जोड़कर घटा देंगे, यानी कोण ई के स्थान पर रखेंगे 180 minus R one plus R two बराबर आपका 360 चल रहा है। तो देखिए यहाँ 180 और 180 360, 360 से 360 हम काट देंगे, तो ए जो है minus R one plus R two बराबर हमारा ज़ीरो हो जाएगा। चलिए अब यहाँ से हम ए अगर निकालते हैं तो ये R one plus R two ये हमारी चौथी समीकरण बन जाएगी। अब देखिए एक बात आपको ध्यान रखनी है, आपका सवाल लास्ट की ओर है। देखिए यहाँ अल्पतम विचलन की स्थिति में, अल्पतम विचलन की स्थिति में क्या बात ध्यान रखनी है आपको अल्पतम विचलन की स्थिति में? तो पहली बात तो यह है कि I one बराबर आई टू और ये आई के बराबर रहने वाले हैं। दूसरी चीज़ है कि जो हमारा आर वन है वो are to के बराबर है और ये आर रहने वाला है। एक चीज़ और है कि जो हमारा कुल विचलन था वो डेल न रहकर डेल एम हो जाएगा। तो अल्पतम विचलन में हमारे जो है तीन परिवर्तन हुए हैं, I one जो है आई टू के बराबर जिसे हम आई नाम देंगे, और आर वन जो है are to के बराबर होगा जिसे स्मॉल are नाम देंगे, और एक तीसरा जो बदलाव है कि डेल जो है आपका डेल एम हो जाएगा। तो देखिए अब यहाँ बदलाव कर लेते हैं, समीकरण तीन और चार में इन मानों को रख देंगे। तो यहाँ से जब आप मान रखेंगे, चलिए इसको मैं थोड़ा सा सही खींच लेता हूँ, ये हो गया। तो यहाँ समीकरण तीन से जाएंगे, समीकरण थर्ड से, तीन से। तो देखिए हमने बताया था अल्पतम विचलन में डेल का जो चेंजेस है वो डेल एम करेंगे और I one और आई टू दोनों के स्थान पर आई रखेंगे। तो यहाँ रख लेते हैं I plus I minus R one और are to के स्थान पर आर रखेंगे, आर प्लस आर, ठीक है। तो देखिए डेल एम बराबर आई और आई होंगे आपके दो आई और ये माइनस के दो आर, इसको नाम दे देते हैं हम समीकरण पाँच। अब समीकरण चार से जाएंगे, तो समीकरण चार से, चार से क्या करते हैं, देखिए आपका ए बराबर R one plus R two, तो हमने बताया कि ए बराबर आर प्लस आर यानी ए बराबर दो आर. तो यहाँ से ए का मान जो हो गया आपका, सॉरी यहाँ से हम आर का अगर मान निकालते हैं तो ये ए बटे दो हो गया। अब आर का मान कितना हो गया आपका ए बटे दो। समीकरण पाँच पर जाते हैं पुनः, समीकरण पाँच से, अब पाँच से क्या करेंगे कि दो आर के स्थान पर हम ए रखेंगे, तो यहाँ से डेल एम बराबर दो आई माइनस ए। देखिए हमें आवश्यकता पड़ेगी स्नेल नियम में आई और आर की, आर तो हमने निकाल दिया, आवश्यकता है अब आई के मान की। तो पहले हम क्या करेंगे, दो आई बराबर ए को इसमें ऐड कर देंगे तो ए प्लस डेल एम, आई जब निकालेंगे तो ए प्लस डेल एम बटे दो, ठीक है। चलिए अब ये देखिए लास्ट में है आपका बिल्कुल स्टेज पर, और देखिए आप मैं क्या करता हूँ, इसे थोड़ा सा जगह कम है, स्केल से इसे खींच देता हूँ, ठीक है। अब देखिए यहाँ से अब लगाएंगे आप स्नेल नियम, स्नेल नियम से स्नेल नियम लगाएंगे क्योंकि हम अपवर्तनांक ज्ञात करना चाहते हैं। तो हमारा सूत्र है एन बराबर साइन आई बटे साइन आर. अब आपको कुछ नहीं करना है, सवाल आपका लास्ट स्टेज में है। आई और आर के मान आपको इसमें रख देने हैं। चलिए रख देते हैं आई और आर के मान। तो I N बराबर साइन आई की वैल्यू है ए प्लस डेल एम बटे दो, बटे में जाएंगे साइन are का जो मान है हमने निकाला है ए बटे दो। तो इसलिए हमारा जो प्रिज्म का अपवर्तनांक के लिए व्यंजक आया है sine A plus del M बटे दो बटे साइन ए बटे दो। तो आशा करता हूँ मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, और वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कमेंट ज़रूर करेंगे।